Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बुक एंड ऑथर्स देखने वाले हैं। अक्टूबर मंथ से लेकर अगस्त 2020 तक के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सारे बुक इसमें आपको दिए गए हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा ट्रिक के माध्यम से भी हम लोग जो है उसको याद करने की कोशिश करेंगे कि आप एक बार वीडियो देखें और आपको एकदम याद हो जाए। ठीक है, पहला बुक और सबसे इंपॉर्टेंट बुक जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछा गया था, कर्म योद्धा ग्रंथ। ओके, अमित शाह ने जो है ये बुक रिलीज़ की थी और उस बुक का नाम था कर्म योद्धा ग्रंथ। और ये किसके लाइफ पे बेस्ड था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लाइफ पे बेस्ड था। ओके, तो कभी-कभी ये पूछा जा रहा था कि इस बुक को रिलीज किसने किया, तो अमित शाह आंसर होता आपका। किसके लाइफ पर बेस्ड है आपका, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लाइफ पर आपका बेस्ड था। तो यहाँ दिया हुआ है आपका कर्म योद्धा। आप भी जानते हैं कि नरेंद्र मोदी जो है वो अपने कर्म को कितना अच्छे से योद्धा की तरह निभाते हैं, इसीलिए उनका पूरा जो लाइफ है वो एक योद्धा की तरह रहा है। तो इसीलिए उनके बुक पे जो नाम रखा गया है उस बुक का नाम है कर्म योद्धा ग्रंथ। ओके, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर टू आपका दिया हुआ है कि which department has launched corona study series. देखिए अभी क्या है कि एक कौन सा वो डिपार्टमेंट है जिसने ये कोरोना स्टडी सीरीज इसको लॉन्च किया है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर देखिए नेशनल बुक ऑफ ट्रस्ट जो है इसी ने आपको लॉन्च किया है कोरोना स्टडी सीरीज। तो देखिए नेशनल बुक ट्रस्ट का हेड क्वार्टर कहाँ है, तो न्यू दिल्ली में है। चेयरमैन कौन है इसके, तो गोविंद प्रसाद शर्मा है। ओके, कौन है, गोविंद प्रसाद शर्मा। तो याद रहेगा आपको कोरोना स्टडी सीरीज किसने बनाया, तो नेशनल बुक ट्रस्ट ने। नेक्स्ट है आपके सामने कि which of the which of the following book is recently launched by the union minister for women and children development Shrimati Smriti Zubin Irani on the compilation of 25th innovative initiative taken at the state and the district level under the scheme of Beti Bachao Beti Padhao. Okay, तो देखिए हाल ही में जो केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री जो हैं वो उनका नाम क्या है, स्मृति जुबिन ईरानी। उन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत जो है राज्य और जिले स्तर पर 25 अभिनव पहलों के संकलन पर कौन सी पुस्तक लॉन्च की है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, तो आपको याद रखना क्या है कि क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, स्मृति ईरानी। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे फिर उसके बारे में आपको दिया हुआ है कि union minister for women and child development उनका नाम क्या है, स्मृति जुबिन ईरानी। इन्होंने रिलीज की है बुक, उसका नाम क्या है, chronicles of change champions. Next है आपके स्क्रीन पर The art of her deal, the art of her deal, the untold story of Melania Trump. Okay, तो इस बुक के ऑथर कौन है, पुस्तक का लेखक कौन है, कौन है यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका बुक का नाम है the art of her deal, उनका जो तरीका है आर्ट है डील का, the untold story of Melania Trump. तो ये आप जानते हैं डोनाल्ड ट्रंप की वाइफ है। तो इस बुक के ऑथर कौन है, राइट आंसर क्या हो जाएगा, इस बुक के ऑथर का नाम है मैरी जॉर्डन। ओके, मैरी जॉर्डन जो है इस बुक की ऑथर हैं। नेक्स्ट है आपका shuttling to the top the story of PV Sindhu, shuttling to the top the story of PV Sindhu, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है, तो आपको याद रखना है, ठीक है, भी कृष्णा स्वामी जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है, वी कृष्णा स्वामी। पीवी सिंधु जो हैं वो बैडमिंटन जगत के बहुत नामी हस्ती हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब देखिए, an e book titled as Professor B B Lal India rediscovered launched by Union Culture Minister. Okay, तो ये जो बुक है जिसका नाम है Professor B B Lal India rediscovered, इस बुक को लॉन्च किसने किया है, तो यूनियन कल्चर मिनिस्टर। और कौन है यूनियन कल्चर मिनिस्टर, तो प्रहलाद सिंह पटेल हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इंपॉर्टेंट कौन सा, question number seventh, who is the author of the book Vijayant at Kargil the life of a Kargil war hero. इस बुक के ऑथर कौन है, तो इनका नाम है वी एन थापर, ये है इस बुक के ऑथर। ओके, नेक्स्ट है आपका who is the author of the book the Ickx book, इस बुक के ऑथर का नाम बताइए क्या है। तो ये हैरी पॉटर की जो राइटर थी उनका नाम क्या था, जे के रॉलिंग्स जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन पर who is the author of the book hop on my adventure on boats train and planes. तो इस बुक के ऑथर का नाम क्या है, रस्किन बॉन्ड जो है ये इनका नाम है। नेक्स्ट हो जाएगा आपका which ministry release the book titled as one year of Modi 2.0 towards a self reliant India. तो इस बुक के ऑथर का नाम क्या है, तो ministry of information and broadcasting जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस मिनिस्ट्री ने रिलीज किया है, जिस बुक का नाम क्या है one year of Modi 2.0 towards a self reliant India, तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग ने ये रिलीज किया है। नेक्स्ट है आपका लॉकडाउन लेसन्स।
इस बुक के ऑथर का नाम बताइए, ठीक है। तो ये शोभा डे ने आपको, इस बुक के ऑथर कौन है? शोभा डे, और जो है पब्लिश्ड किया है शिमोन एंड सस्टर इंडिया जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, लॉकडाउन लेसन्स। नेक्स्ट है आपका who is the author of the book overdraft saving the Indian saver. इस बुक के ऑथर का नाम बताइए, overdraft saving the Indian saver, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? तो उर्जित पटेल जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका his holiness the fourteenth Dalai Lama and illustrated biography, इस बुक के ऑथर का नाम बताइए। इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? तेंजीन गिस्वे थोंग जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 14 में, best practice in digital India land records modernisation programme, ठीक है, ये आपका टाइटल है बुक का, और इसको किसने लिखा है? तो इसको लॉन्च किया है नरेंद्र सिंह तोमर ने, ओके। और इसके ऑथर कौन है? तो मैथ्यू मैककोंघे जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका दिया हुआ है स्वच्छ भारत क्रांति, ठीक है, बुक का नाम क्या है? स्वच्छ भारत क्रांति, और लॉन्च किसने किया है? तो गजेंद्र सिंह शेखावत ने किया है, जो कि यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर हैं, और स्मृति ईरानी जो कि union minister of textile and women and child development है, इन्होंने ये आपको बुक लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका one arranged murder, one arranged murder इस बुक के ऑथर कौन है? वन अरेंज्ड मर्डर, तो चेतन भगत इस बुक के ऑथर हैं, चेतन भगत। नेक्स्ट आपका हो जाएगा गैस्ट्रिक कैंसर, तो गैस्ट्रिक कैंसर के ऑथर कौन है? तो जितेंद्र सिंह जो हैं इस बुक के ऑथर हैं। नेक्स्ट आपका हो जाएगा national security challenge young scholars perspective, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? तो देखिए बुक आपका हो गया national security challenge young scholar perspectives, और इस जो बुक को पब्लिश किया है आपका army think tank C L A W S, यानी कि centre for land warfare studies, और रिलीज किसने किया है? तो इंडियन आर्मी चीफ जिनका नाम है general M M Naravane. Next है आपका the Braille edition of the book exam warriors, इस बुक के ऑथर कौन है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, the Braille edition of the book warriors. Next आपका हो जाएगा विश्वनाथन आनंद एंड सुसन नियन, इन्होंने एक बुक लिखी है, ठीक है, जिसका नाम है माइंड मास्टर। तो माइंड जो है चेस में बहुत लगता है, तो इसीलिए इसके ऑथर भी हैं विश्वनाथन आनंद एंड सुसन नीनन जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कोर्ट ऑफ इंडिया, बुक का नाम क्या है? कोर्ट ऑफ इंडिया, और इस बुक के ऑथर कौन है? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और उनका नाम क्या है? रंजन गोगोई।
ओके, नेक्स्ट है आपका श्री एन चंद्रशेखरन, ये ऑथर हैं किस बुक के? डिजिटल नेशन के ऑथर हैं श्री एन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट है आपका one fiftieth year of celebrating the Mahatma the South African legacy, इस बुक के ऑथर कौन है? फ़कीर हसन जो हैं इस बुक के ऑथर हैं। नेक्स्ट है आपका Obama the call of history, इस बुक के ऑथर कौन है? Obama the call of history, Peter Baker जो है इस बुक के ऑथर हैं। नेक्स्ट है आपका श्रीदेवी गर्ल वोमेन सुपरस्टार, पहली महिला सुपरस्टार तो श्रीदेवी ही है और इस बुक के ऑथर कौन है? सत्यार्थ नायक जो है इस बुक के ऑथर हैं। नेक्स्ट है आपका लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग, ये बुक के ऑथर कौन है? तो Venkaiah Naidu. Okay, Venkaiah Naidu correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है बाबा रामदेव, तो बाबा रामदेव जो हैं किस बुक के ऑथर हैं? तो माई लाइफ माई मिशन, ठीक है, इनका जो लाइफ है योगा का उनका ही वो मिशन है। नेक्स्ट है आपका एपीजे अब्दुल कलाम, ये किस बुक के ऑथर है? माई जर्नी। अगर आपका लाइफ अगर आप देखें, किसी का जर्नी अगर आप देखें तो उतार चढ़ाव जो है इनके लाइफ में बहुत रहा है और हमेशा ये सक्सेस को टारगेट किए हैं, तो इनका जर्नी बहुत इंस्पिरेशनल है। और ऑथर कौन है माई जर्नी के? एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है। इंडियन फिस्कल फेडरलिज्म, इस बुक के ऑथर कौन है? तो वाई वी रेड्डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, वाई वी रेड्डी। नेक्स्ट है आपका we are displaced, we are displaced इस बुक के ऑथर कौन है? मलाला यूसुफज़ई, इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका द थर्ड पिलर, आपको ये मालूम है कि जब ये गवर्नर थे आरबीआई के उस टाइम पे इनको पिलर माना जाता था, तो थर्ड पिलर माना जाता था इनको, तो रघुराम राजन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका गेम चेंजर, आपको भी मालूम अगर आपको क्रिकेट का थोड़ा सा भी नॉलेज है तो आपको शाहिद अफरीदी का जो एटीट्यूड था बैटिंग के प्रति आपको मालूम था कि अगर इनका दिन रहा तो ये मैच को जिता देते थे, नहीं तो आउट होकर चले जाते थे, मतलब एक तरह से गेम चेंजर थे ये। तो शाहिद अफरीदी जो है गेम चेंजर के ऑथर हैं। ओके, तो इस तरीके से जो है टोटल जो है आपके सामने यहाँ पर 32 बुक्स हैं और ये 32 बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि एसएससी के एग्ज़ाम में देखा गया है कि जो भी बुक से रिलेटेड आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए थे वो या तो बहुत ही ज़्यादा फेमस पर्सनालिटी थे या तो आपके कोई पॉलिटिशियन थे, ठीक है। नरेंद्र मोदी के बुक्स काफ़ी पूछे गए थे, इसीलिए यहाँ पर उसी टाइप का बुक है जो कि यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर होगा तो इसमें से डेफिनेटली आपके एक रहेंगे। तो इसका पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से डाउनलोड कर लेना। और धीरे-धीरे करंट अफेयर्स के जो है जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते रहेंगे उस पर मैं इंडिविजुअल वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो कैसा लगा वीडियो बताइएगा कमेंट करके, समझ में आया कुछ? मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.